जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, हम अभी बैठे हुए हैं तेगालवा बाबा के पास में और तेगालवा बाबा के पास में आज आ चुकी है मालती चौहान की आत्मा। जैसा कि आप सभी तस्वीर में देख पा रहे होंगे, तेगालवा बाबा के पास एक तस्वीर भी रखे हुए हैं मालती चौहान का, जो फूलों से सुसज्जित है और जैसे अंतिम संस्कार में जैसे फूल रखा जाता है उसी प्रकार से एक फूल रखे हुए हैं और मालती चौहान का आत्मा इन पर आता है। सबसे पहले बाबा आपका स्वागत है।
बोलो का है?
बाबा हमने सुना है कि आपके ऊपर मालती चौहान का आत्मा आता है और सभी सच्चाई को बताता है कि क्या है सच्चाई, क्या नहीं है, क्या कैसे कैसे इसकी जो प्रक्रिया हुआ है जिसके चलते इसकी हत्या हुई है, तो इसमें क्या सच्चाई है, आप क्या जानते हैं?
अरे आत्मा आता तो पूछ देता बता देता है मैं बुला देता हूँ।
अच्छा, तो बुलाइए आत्मा को, थोड़ा देखा जाए, हमारे दर्शक भी देखे कि क्या है सच्चाई, किस प्रकार आत्मा आती है।
मालती चौहान जल्दी आ।
देखिए, मालती चौहान की आत्मा बाबा पर शायद आ चुकी है और बाबा के जुबानी सभी बातों को बताए कि क्या आखिरकार क्या क्या हुआ है मालती चौहान के साथ में, कौन लोग हैं जो हत्यारे हैं, कौन लोग हैं जो मालती को फंदे से लटका दिए हैं, क्या है सच्चाई, पूरे सच्चाई को बताएंगे। आप कौन हैं?
हम्म, मालती चौहान मालती चौहान जो राधिका ने अपने प्रेम जाल में फंसा के मेरे पति को मेरे को मुआ दिया।
अच्छा, कौन कौन इसमें सम्मिलित हैं?
हाँ मेरा पति हाँ, बताती हूँ।
जी।
इसमें हाँ, हाँ, गोरखपुर या भौजी हाँ, हमें मिलल बिया हाँ, राधिका बिया मेन हुए बिया खलनायकी हो हम बड़ी ओकरा के माना कनी बाकी मानत ना एक दिन हमरा एक झोटा झोटी हो गई अकेला में।
अच्छा। हाँ। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
सबसे कहलस कि तोरा के मुआइए के छोड़े विष्णु राज के हम आपन बनाइए के छोड़े आ उहे तोरा के मुआइए ला कह के आप प्लान बनैला सन।
हम्म। हम्म।
आ विष्णु राज भी हमार बात ना मानत रहे हमर बाप माई भी हमार बात ना मानल उस ना समझ पैलस कि एमे कौन खेल बा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर पता कैले रहती बाप माई तो वही जा हम बच गए रहती।
अच्छा।
ई पूरा साजिश उस रचले बिया राधिका और चाहती है कि हम बियाह करें।
हाँ। अच्छा।
मगर हम बाबा कहले बारन की बात तू घबरा मत तीनों को मारे के मौका हम देम।
हम्म। अच्छा।
यहाँ के अमावस के रात में यहाँ के छोड़े बाबा हम तीनों के मारे।
हम्म। अच्छा। कौन कौन के तीनों के?
हाँ पहले मारे कवना के गोरखपुरिया भौजी के मारे फिर अपना भतार के मारे।
हाँ।
हाँ।
उसके बाद?
सुना बांतरा मा काना मा विष्णु राजा।
हाँ।
हाँ केहू अपने मेहरारू के नाम मुआवेला मुआ देलस।
हाँ। राधिका के छोड़ देगी।
राधिका के भी हम मुआ तीनों के एक साथ मुआ के।
अच्छा तो विष्णु राय तो जेल में बात जेल में कैसे?
ओमे हम घुस के मारे हम आत्मा है कहीं घुस जाए।
अच्छा।
हाँ हम कहीं पानी में होई तो पानी में हम घुस जाइले आत्मा के केहू ना देखेला।
हाँ। हाँ।
हाँ गेट बंदे रही हम घुस जाएम।
अच्छा।
आ कैसे मुआएम वैसे ही जैसे हमरा के मुआइले बा लोग।
अच्छा।
हाँ पंखा से लटका के हम मानेम ना हम नाचतनी पानी भी ना हमारे वहाँ पानी नहीं मिलल।
हाँ। अच्छा।
तो ई लेखा हम नाचते नाचते बाबा हमरा खींच के रखले बानी तो यहाँ हमरा पानी मिलेला ना तो आत्मा हमार छछाई रहला।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
ये लेखा अब हम जातनी। अरे बाप अरे आत्मा गइल रे मामा पूरा खून ले गई रे आत्मा।
हाँ। अच्छा।
आय रे लबगे माथा हमार खोखला हो गई।
जैसा कि आप सभी ने देखा कि अभी अभी बाबा के ऊपर मालती चौहान की आत्मा आई थी और उनका दावा है कि मैं नहीं छोड़ूंगी किसी को भी, जो भी आरोपी है उसको मैं सजा दूंगी, खुलेआम बोल रही थी आत्मा। इसमें कितना सच्चाई है आप सभी अपने राय प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा।